ही गाइज वल्कम बाक तो माँ चानल प्यूटी हल्टेस्टाइल गाइज आज हम डिसकस करने वाले हैं आप अपने बाल को कैसे तेजी से बरा सकते हैं हाओ यू कंपूस्ट है गरोफ नहीं जानते हो इस वनिज घू को अपने लगाना हैं वीडियो को अप्लाइब ग्रॉस पोस्ट करोंगी तो आपको नोटिक्वेशन मिलगी तो गाइस चलो चुरू कते हैं इस वीडियो को विडाट फॉर्थर दू अब विंटर आ गये हैं तो विंटर में हमारे है और नेल्स का जो ग्रोथ है बहुती स्लोव स्प्रीड में होता है तो यह ताइम इस बेस्ट टो अप्लाइ और अउन जूस इन यहार ओन जीच बहुती एफ़िक्टव इसमें सल्फार है जो सल्फार है वेरी इस वेरी इन ओट प्रमोोट है ग्रोथ एक्रोथ यह यह था टोवल वेरी फस्ट बहुती टेजी से आ प्र всей अगर आपके डर् tournaments अगर आपके बालो में दंडर केर छोग आपके ही ब foresee टेजी से बत्ते है क्योंकि यह बहुत ही स्ट्रॉंग है इस सल्फर विच हेल्पस इं है ग्रोथ और रीगोथ यह फंटास्टिक रेमिडी पो यह है और ज्टीस नेशल लेकिन लिगन किसी को अईनिन जूस परना है पहली बार अगर आप अप्लाइ करे हो तो आपको पैश्टेस बहुरती I suggest you you have to do a patch test and when you do a patch test तो आपको patch test पीछे लगाना है जो वेड़ा है जो वेड़ा है स्टार्स you have to do a patch test here and you take a cotton bowl and dip the onion juice in that and you apply it and do the patch test and when you do a patch test if there's no reaction then you can go ahead and apply this remedy and this remedy is natural now let's get the onion juice smell very strong how can we apply it yes onion juice smell very strong and when you apply this application to the onion juice smell in your hair so what can you do you spray rose water in your hair so it will be a good smell and the onion juice smell it will not be so much it will not be so much so let's go in the kitchen and see how this remedy is made and how to add it let's go so guys I have one onion लिया है अब हम इसको पीग करेंगे onion juice बनाने के लिए तो जाइज अब हम इसका juice निकालेंगे मैंने च्छानी लिया है अब हम इसका onions का juice निकालेंगे ये onion juice आप डाइटली अपने बालों में लगा सकते हो with the help of cotton ball अगर आपके बाल में dandruff है या dryness की problem है तो कोई भी oil आप इसके डाल सकते हो और अपने बालों में लगा सकते हो ये कमाल का remedy है hair fall के लिए आपको cotton ball लेना है और सिर्व अपने scalp में लगाना है ends में बिलकुल नहीं लगाना है और जिस जिस area में आप देखते हैं कि आपके बाल वहां कम है आप वहां लगा सकते हो लेकिन ends में बिल्कुल नहीं लगाना है इस remedy के साथ आपके बाल बहुती तेजी से बरेंगे और ये hair fall को भी जोकता है और आपके बाल जो पतले हैं आपके बाल घने और लंबे भी हो जाएंगे आपको मसाज करना है scalp में 2-3 मिनित के लिए बहुती जेंटली अब मैं बालो को टाइ किया है अब हम इसको रखेंगे for 20-30 मिनित फिर हम माइल शांपू के साथ इसको वाश करेंगे तो गाइस आपने देखा इस remedy को कैसे बनाते हैं और कैसे लगाते हैं तो इस remedy को आपको लगाना है at least in a week once तो आप फाइदे देखेंगे and continuously आपको करना है for 1 month and in 1 month you will see your hair is grown 6 inches yes guys 6 inches and you will be shocked to see the results in your hair क्योंकि onion juice is a very powerful remedy it has sulfur which helps in hair growth grow भी हो जाएंगे and आपके बाल healthy भी रहेंगे यह रेमरी बहुती natural है कोई भी side effects नहीं है one of the best remedy for your hair so guys यह था मेरा आज का वीडियो अगर अगर आपको वीडियो पसना है तो क्या करना चाहिए लाइक करना चाहिए तो जरू लाइक करना और सारे फ्रेंस के साथ जरू शेक करना अगर अगर अपने subscribe नहीं किया अब तक तो